हेलो पापा, मैं अंशु। पापा मैं जिंदा हूँ, मैं मरी नहीं। आपने जिसकी बॉडी जलाई वो मैं नहीं थी पापा। ये आवाज़ थी उस बेटी की जिसका अंतिम संस्कार किए हुए अभी महज 24 घंटे ही बीते थे और उसी बेटी ने पिता को फोन कर अपने जिंदा होने की बात कही। दरअसल ये हैरान कर देने वाला मामला बिहार के पूर्णिया जिले का है। यहाँ के भवानीपुर के नवगछिया टोला के रहने वाले विनोद मंडल की बेटी अंशु कुमारी तीन जून से लापता थी। घर वालों ने इसकी शिकायत थाने में नहीं की थी। परिजन लगातार अपने स्तर से ही छानबीन करते रहे, लेकिन कोई जानकारी हाथ नहीं मिली। और फिर 16 अगस्त को जानकारी मिलती है कि बहियार नहर में एक लड़की का शव मिला है। परिवार के सभी सदस्य मौके पर पहुँचते हैं। शव का चेहरा, कदकाठी और कपड़ों को देखकर सभी उसे अपनी बेटी अंशु समझने लगे और फिर परिजन आनन फानन में उसका अंतिम संस्कार भी कर देते हैं। अंतिम संस्कार के अगले दिन यानी 17 अगस्त की सुबह विनोद मंडल का फोन बजता है। विनोद फोन उठाते हैं। फोन पर आवाज आती है, हेलो पापा, मैं अंशु, पापा मैं जिंदा हूँ, मैं मरी नहीं, आपने जिसकी बॉडी जलाई वो मैं नहीं पापा। इतना सुनने के बाद परिवार के लोगों के होश उड़ जाते हैं और उन्हें विश्वास नहीं होता। इसके बाद अंशु वीडियो कॉल करती है और बताती है कि पापा मैं रुपौली हॉल्ट बाजार में एक किराए के मकान में रह रही हूँ, मैंने भागकर शादी कर ली है और लड़की का नाम वीरांजन कुमार है। वीरांजन 24 साल का है और वह भवानीपुर का रहने वाला है। अंशु ने अपने परिवार को आगे बताया कि 24 मई को उसके फोन पर एक रॉन्ग नंबर से फोन आया था। फोन करने वाले ने अपना नाम वीरंजन बताया। दोनों के बीच बातचीत हुई। धीरे धीरे दोनों की दोस्ती हो गई। दोस्ती प्यार में बदल गई और महज 10 दिनों में प्यार इतना परवान चढ़ा कि दोनों ने घर से भागकर शादी करने का फैसला कर लिया। इसके बाद 3 जून को वह घर से फरार हो गई। 5 जून को दोनों ने मंदिर में शादी कर ली और इसके बाद उसे 17 अगस्त को खुद की मौत की खबर मिली। इसके बाद उसने अपने घर वालों को पूरे मामले की जानकारी दी और बताया कि मैं जिंदा हूं और अपने पति के साथ रह रही हूं। बेटी के मुंह से ये सारी बात सुनने के बाद परिवार के होश उड़ गए। वहीं सब ये सोचकर परेशान है कि उन्होंने जिसको अपनी बेटी समझकर अंतिम संस्कार किया वो शव किसका था। वहीं इस पूरे मामले पर पुलिस की भी एक बड़ी लापरवाही निकलकर सामने आई है। इस पूरे मामले पर अब अकबरपुर ओपी थानाध्यक्ष सूरज कुमार ने बताया कि ये चूक कैसे हुई, इसकी छानबीन की जा रही है और जिसका अंतिम संस्कार किया वो शव किसका था, इसके बारे में भी पता लगाया जा रहा है।